हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel amstudypoint पर। आज है 9 दिसंबर और आज हम जो है शुरू करने वाले हैं हमेशा रेगुलरी करंट अफेयर का सेशन। तो आज से हमारा जो है राजस्थान से रिलेटिव करंट अफेयर का सेशन शुरू हो चुका है। हम जो है इस सेशन के अंदर उन सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चनों को जो करंट से रहने वाले हैं उनको कवर करने वाले हैं। ये करंट के क्वेश्चन आपकी राजस्थान भर्ती परीक्षाएँ चाहे कोई भी हो, चाहे रीट हो, चाहे पटवार भर्ती परीक्षा हो, चाहे राजस्थान कांस्टेबल भर्ती परीक्षा हो, चाहे Rajasthan high court group D की भर्ती परीक्षा हो, उन सभी के लिए महत्वपूर्ण है। तो अगर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसे subscribe ज़रूर कीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर ज़रूर कीजिए। शुरू करते हैं हमारे आज का सेशन। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, पंचायती राज चुनाव में सरपंच उम्मीदवार के लिए चुनावी खर्च की जो सीमा तय की गई है वो कितनी है? तो आपको बताना है कि सरपंच उम्मीदवार के लिए जो है चुनावी खर्च कितना तय किया गया है, पचास हज़ार, पिचहत्तर हज़ार, एक लाख रुपए या पैंतीस हज़ार। तो दोस्तों सरपंच उम्मीदवार के जो लिए खर्च सीमा तय की गई है वो है पचास हज़ार रुपये। कितने हज़ार रुपये? तो पचास हज़ार रुपये जो है सीमा तय की गई है और पिचहत्तर हज़ार रुपये जो है वो है पंचायत समिति के लिए और जिला परिषद के लिए जो है ये डेढ़ लाख रुपये, एक लाख पचास हज़ार रुपये जो है जिला परिषद के लिए तय की गई है। और राजस्थान के अंदर जो है पंचायती राज्य के जो चुनाव है वो चार चरणों में होने वाले हैं और जनवरी के अंदर जो है इनकी वोटिंग होगी और संपूर्ण तैंतीस जिलों में जो है वो चुनाव ईवीएम के माध्यम से होने वाले हैं। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है हमारा under nineteen world cup cricket team में जो है राजस्थान के कितने खिलाड़ियों का चयन भारतीय टीम में हुआ है? तो under cup, under nineteen world cup में जो है राजस्थान के कितने खिलाड़ियों का भारतीय टीम में चयन हुआ है? तो वो है दो खिलाड़ियों का। कितने खिलाड़ियों का चयन हुआ है? दो खिलाड़ियों का जो चयन हुआ है वो हुआ है भारतीय टीम में राजस्थान के। कौन कौन से? तो वो है आकाश और रविंद्र बिश्नोई। अगर बात करें अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप की तो ये जो है 2020 के अंदर होने वाला है और ये होने वाला है साउथ अफ्रीका के अंदर। कहाँ पर? साउथ अफ्रीका के अंदर। अगले क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है हमारा, प्रदेश की लोक संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए राजस्थान पर्यटन विभाग ने किसके साथ समझौता किया है? तो देश की जो है संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए पर्यटन विभाग ने जो है किस संस्था के साथ जो है समझौता किया है? जवाहर कला केंद्र, नंबर दो है पश्चिमी संस्कृति केंद्र, भारतीय पर्यटन विभाग या दक्षिण एशिया संघ। तो वो है पश्चिमी संस्कृति केंद्र। कहाँ पर? तो यह है उदयपुर के अंदर। पश्चिमी संस्कृति केंद्र के साथ जो है भारतीय संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए राजस्थान पर्यटन विभाग ने जो है इनके साथ समझौता किया है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है हमारा, विश्व एड्स दिवस जो है कब सेलिब्रेट किया गया? हाल ही में जो है विश्व एड्स दिवस मनाया गया था, तो वो कब मनाया गया? तो वो जो है फर्स्ट दिसंबर को जो है हमेशा जो है विश्व एड्स दिवस के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है, वो है फर्स्ट दिसंबर। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है हमारा, राजस्थान में आयुष्मान स्वास्थ्य योजना में कितनी बीमा सुरक्षा मिलेगी? तो राजस्थान में आयुष्मान स्वास्थ्य योजना के तहत जो है बीमा सुरक्षा है वो कितने रुपए की मिलेगी? तीन लाख रुपए, पाँच लाख रुपए, दो लाख रुपए या एक लाख रुपए? तो वो जो है बीमा सुरक्षा वो मिलेगी पाँच लाख रुपए। पहले जो थी वो तीन लाख रुपए थी, लेकिन अब बढ़ाकर जो है पाँच लाख रुपए कर दिए। तो हमारा सही आंसर रहने वाला है बी, पाँच लाख रुपए। अगला क्वेश्चन है हमारा, राजस्थान के किन दो जिलों में केंद्र सरकार ने बाजरे के सीड हब बनाने का निर्णय लिया है? तो राजस्थान के कौन से दो जिलों में जो बाजरे के सीड्स हब बनाने के बनाने का जो है निर्णय लिया है? जयपुर नहीं सॉरी जोधपुर, पाली या ये दोनों या बीकानेर। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर रहने वाला है उपरोक्त दोनों। जोधपुर और पाली के अंदर जो है बाजरे के बाजरे सीड्स हब का जो है बनाने का केंद्र बनाने का निर्णय जो है राजस्थान गवर्नमेंट ने लिया है। कहाँ कहाँ पर? तो जोधपुर व पाली में। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सात है हमारा, राजस्थान पर्यावरणविद पर्यावरणविद जिन्हें हाल ही में जो है पृथ्वी भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो हाल ही में जो है पृथ्वी भूषण पुरस्कार से किन्हें सम्मानित किया गया? सुखराम बिश्नोई, राजेंद्र सिंह, हरिराम सांखला या मंजू बिहारी। तो पृथ्वी भूषण से जो है सम्मानित किया गया वो है राजेंद्र सिंह। इन्हें जो है राजस्थान के वाटरमैन के नाम से भी जानते हैं। राजस्थान के वाटरमैन कौन? राजेंद्र सिंह, जिन्हें हाल ही में जो है पृथ्वी भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है हमारा, राजस्थान की किस कंपनी को प्रतिष्ठित सोलर ब्रांड अवार्ड मिला है? तो प्रतिष्ठित सोलर ब्रांड अवार्ड जो है किस कंपनी को मिला है? Wonder cement, care company, Hindustan zinc या सोलर मैक्स। तो सही आंसर है हमारा सोलर मैक्स। तो सोलर ब्रांड अवार्ड जो मिला है वो मिला है सोलर मैक्स कंपनी को। अगला क्वेश्चन है हमारा, पिचवनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे देने की घोषणा की गई थी? तो पिचवनवा जो ज्ञानपीठ पुरस्कार है ये साहित्य के क्षेत्र का एक पुरस्कार है। तो ये जो पिचवनवा पुरस्कार है वो किसे मिला? तो वो मिला है अक्कितम। यह एक मलयालम कवि है जो केरल के हैं। कहाँ के हैं? केरल के मलयालम कवि हैं। अगर बात करें चौपनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार की तो वो मिला है अमिताभ घोष को। किन्हें मिला है? अमिताभ घोष को।
अगला क्वेश्चन है हमारा, राज्य निर्वाचन आयोग ने पंचायती राज आम चुनाव 2020 कितने चरणों में करवाए जाने की जो घोषणा की है? तो पंचायती राज चुनाव जो है वो चार चरणों में करवाए जाने की घोषणा की है। ये जो है जनवरी मंथ के अंदर होने वाले हैं, जनवरी 2020 के अंदर संपूर्ण तैंतीस जिलों में होने वाले हैं और अब की बार जो है ईवीएम के माध्यम से ये चुनाव करवाए जाएंगे। तो कितने चरणों में? तो चार चरणों में होंगे ये चुनाव। क्वेश्चन है हमारा ग्यारहवां, रणजी ट्रॉफी 2019 के लिए राजस्थान के जो है कप्तान किन्हें चुने गए? तो राजस्थान टीम के जो है नए कप्तान कौन बने हैं? पंकज सिंह, रॉबिन बिष्ट, अशोक मोनरिया या दीपक मिश्रा। तो राजस्थान टीम के जो कप्तान चुने गए नए वो हैं रॉबिन बिष्ट। अगर बात करें रणजी ट्रॉफी की तो राजस्थान जो है इसे दो बार जीत चुका है। पिछली बार जो रणजी ट्रॉफी की विजेता टीम रही थी वो थी विदर्भ। विदर्भ ने जो है पिछली बार रणजी ट्रॉफी का खिताब अपने नाम किया था, लेकिन राजस्थान जो है इसे दो बार अपने नाम कर चुकी है। तो राजस्थान के लिए उन्नीस बीस के लिए राजस्थान टीम के कप्तान है रॉबिन बिष्ट। दोस्तों ये हमारी करंट अफेयर की जो क्लास है वो रेगुलर आठ बजे हमेशा लगेगी, चाहे संडे हो चाहे मंडे हो, मंडे टू संडे रहेगी। संडे के दिन हम जो है पिछले सात दिनों के अंदर जो भी करंट अफेयर के क्वेश्चन रहेंगे उन सब का जो है एक वीडियो बनाएंगे जो आपका जो है आधे घंटे का रहेगा, जिसमें हम कम से कम साठ से सत्तर क्वेश्चन रहेंगे जो भी हमारे एक सप्ताह के अंदर बनने वाले हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा बारह नंबर, राजस्थान के किस विश्वविद्यालय को पूरे देश में स्वच्छता रैंकिंग में आठवां स्थान मिला है? तो कौन सा विश्वविद्यालय है जिन्हें आठवां स्थान मिला है स्वच्छता रैंकिंग के अंदर? तो कौन सा है? ज्योति विद्यापीठ महिला विश्वविद्यालय जयपुर, या राजस्थान विश्वविद्यालय, या महिला पॉलिटेक्निकल कॉलेज जयपुर, या शारदा निकेतन विश्वविद्यालय। तो वो है आपका ज्योति विद्यापीठ महिला विश्वविद्यालय जयपुर, जिसे स्वच्छता रैंकिंग में जो है आठवां स्थान मिला है संपूर्ण इंडिया में। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है हमारा, जल शक्ति अभियान के लिए किस कॉलेज को जो है सर्वश्रेष्ठ अभियान अवार्ड मिला है? तो जल शक्ति अभियान के लिए जो है सर्वश्रेष्ठ अवार्ड मिला है वो है आपका आंसर सी, महिला पॉलिटेक्निकल कॉलेज जयपुर को जो है जल शक्ति अभियान के लिए सर्वश्रेष्ठ अवार्ड मिला है। जबकि स्वच्छता रैंकिंग में जो है हमारा आठवें स्थान पर है ज्योति विद्यापीठ महिला विश्वविद्यालय जयपुर संपूर्ण भारत के अंदर। अगला क्वेश्चन है हमारा, Apex bank the Rajasthan state cooperative bank के प्रबंध निदेशक कौन बने? तो अपेक्स बैंक के जो है नए प्रबंधक प्रबंध निदेशक कौन बने हैं? राजीव गौड़, अभिजीत गुप्ता या इंद्र सिंह या नवीन गोयल। तो ये बने हैं इंद्र सिंह। कौन बने हैं? इंद्र सिंह, जिन्हें हाल ही में जो है the Rajasthan state cooperative bank के नए प्रबंध निदेशक बनाए गए हैं।
अगला क्वेश्चन है हमारा उन्नीसवां बिहारी पुरस्कार 2019 किस राजस्थानी लेखक को दिया गया? बात हो रही है उनतीसवां बिहारी पुरस्कार की, तो किसे दिया गया है 2019 का? मनीषा कुलश्रेष्ठ, डॉक्टर आईदान सिंह भाटी, मूर्तचंद भाटी या हरिराम कंडेला। तो उनतीसवां बिहारी पुरस्कार जो है वो दिया गया है डॉक्टर आईदान सिंह भाटी, जोधपुर। कहाँ के हैं ये? तो ये हैं जोधपुर के। इन्हें जो है उनतीसवां बिहारी पुरस्कार दिया गया। अगर बात करें अट्ठाईसवें की तो वो मिला था मनीषा कुलश्रेष्ठ को। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन है हमारा सोलह नंबर, राजस्थान के किस व्यक्ति को रमन मैग्सेसे पुरस्कार नहीं मिला है? तो आपको बताना है किस व्यक्ति को जो है अभी तक रमन मैग्सेसे पुरस्कार अवार्ड नहीं मिला। अगर बात करें डॉक्टर पी के सेठी की, इन्हें मिल चुका है सन 1981 के अंदर। 1981 के अंदर इन्हें जो है रमन मैग्सेसे अवार्ड मिल चुका है। नंबर दो है आपका अरुणा रॉय, इन्हें भी मिल चुका है। इन्हें कब मिला? तो इन्हें मिला 2000 के अंदर। फिर है आपके राजेंद्र सिंह, इन्हें भी मिल चुका है, इन्हें मिला है 2001 के अंदर। तो डॉक्टर अशोक पनगड़िया को जो है एक बार भी रमन मैग्सेसे अवार्ड नहीं मिला है। अगर बात करें रमन मैग्सेसे अवार्ड की, अगर बात करें रमन मैग्सेसे अवार्ड की तो इसका जो फॉर्मेशन हुआ था वो हुआ था 1957 के अंदर। फिलिप्स के एक दिवंगत राष्ट्रपति जिनका नाम था रमन मैग्सेसे, उनकी स्मृति में जो है इस पुरस्कार को दिया जाता है। ये एशिया का एक सबसे बड़ा पुरस्कार है। और 2019 का जो रमन मैग्सेसे अवार्ड मिला है वो मिला है रविंद्र रवीश कुमार को। रवीश कुमार को 2019 का रमन मैग्सेसे अवार्ड। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में ग्रामीण व पंचायती राज विभाग के मासिक सूचना पत्र राजस्थान का विमोचन किसने किया? तो राजस्थान का जो विमोचन किसने किया है? मासिक पत्रिका राजस्थान का विमोचन जो किया है हमारे डिप्टी सीएम सचिन पायलट ने। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में जारी आंकड़ों के अनुसार राजस्थान का कौन सा जिला मनरेगा क्रियान्वयन में शीर्ष स्थान पर रहा है? तो आपको बताना है मनरेगा क्रियान्वयन में शीर्ष स्थान पर कौन सा जिला रहा है? भीलवाड़ा, जयपुर, धौलपुर या श्री गंगानगर। तो ये जो रहा है ये रहा है आपका भीलवाड़ा, टॉप पर रहा है भीलवाड़ा। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है हमारा, बाईसवीं महिला सीनियर नेशनल रेसलिंग चैंपियनशिप में शीतल तोमर ने कौन सा पदक जीता है? तो शीतल तोमर ने जो है महिला रेसलिंग चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है? स्वर्ण, रजत, कांस्य या कोई नहीं? तो इन्होंने जो जीता है वो जीता है स्वर्ण पदक। कौन सा पदक? स्वर्ण पदक। अगला क्वेश्चन है हमारा, इंस्पायर अवार्ड योजना के तहत संपूर्ण राजस्थान में कौन सा जिला टॉप पर रहा है? तो बात हो रही है यहाँ पे इंस्पायर अवार्ड की। तो इंस्पायर अवार्ड योजना के तहत जो है कौन सा जिला टॉप रहा है? झुंझुनू, हनुमानगढ़, श्रीगंगानगर या धौलपुर? ये जो रहा है आपका झुंझुनू जिला जो है टॉप स्थान पर रहा है। अगला क्वेश्चन है हमारा, घरेलू गैस सिलेंडर के लिए सीधे डिजिटल भुगतान का पायलट प्रोजेक्ट किन जिलों में शुरू किया गया? तो ये जो शुरू किया गया है वो किया गया है कोटा और अजमेर के अंदर। कोटा और अजमेर के अंदर जो है इस प्रोजेक्ट की शुरुआत की गई है। अगला क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में राज्य में कितनी और नई पंचायत समिति गठित की गई है? तो राजस्थान में जो हाल ही में कुछ नई पंचायत समितियों का गठन किया गया है, तो कितनी पंचायत समितियाँ नई और ऐड की गई हैं? दस, छः, बारह या अठारह? तो राजस्थान के अंदर जो है छः नई पंचायत समितियों का गठन किया गया है। पहले थी फोर्टी एट प्लस छः, अब जो नई पंचायत समिति हो गई है वो हो गई है फिफ्टी फोर। क्वेश्चन नंबर तेईस, दो हज़ार उन्नीस का कप्तान दुर्गा प्रसाद चौधरी पत्रकारिता पुरस्कार किसे दिया गया है? बात हो रही है यहाँ पर 2019 के कप्तान दुर्गा प्रसाद चौधरी पत्रकारिता पुरस्कार की, तो किसे मिला है? गुलाब कोठारी, विनोद वाजपेयी, सीमा मिश्रा या हरिराज चौधरी? तो यहाँ पर हमारा जो सही आंसर रहने वाला है वो है विनोद वाजपेयी को। किन्हें मिला है? विनोद वाजपेयी को। अगला क्वेश्चन है हमारा, पैंसठवें राष्ट्रीय तीरंदाजी चैंपियनशिप में हर्ष वर्मा ने कौन सा पदक जीता है? तो पैंसठवें राष्ट्रीय तीरंदाजी चैंपियनशिप में हर्ष वर्मा ने जो पदक जीता है वो है कौन सा होगा? स्वर्ण होगा, रजत होगा या कांस्य पदक? तो इन्होंने जो पदक जीता है वह है, तो ये जीता है रजत पदक। कौन सा पदक? रजत पदक। तो हर्ष वर्मा का संबंध किससे हो गया? तो उनका हो गया तीरंदाजी से। अगला क्वेश्चन और आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है हमारा पच्चीसवां, वर्तमान में पंद्रहवीं विधानसभा। तो वर्तमान में कौन सी विधानसभा चल रही है? पंद्रहवें नंबर की। मैं एकमात्र महिला मंत्री ममता भूपेश भूपेश का जो विधानसभा क्षेत्र है वह कौन सा है? ये आपको याद रखना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि एक ही जो है हमारी महिला मंत्री है ममता भूपेश, तो उनका जो विधानसभा क्षेत्र है वो है सिकराय। कौन सा? सिकराय। और ये किस ज़िले में पड़ता है यही भी आपको याद होना बहुत ज़रूरी है। तो ये पड़ता है आपका दौसा के अंदर। तो ये थे आज के हमारे टॉप 25 करंट अफेयर के क्वेश्चन जो राजस्थान से रिलेटिव थे। तो आपकी सभी भर्ती परीक्षाओं के लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी हैं। तो आज से आपको रेगुलर जो है करंट अफेयर का सेशन मॉर्निंग आठ बजे रहने वाला है। तो आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, लाइक और कमेंट ज़रूर कर दीजिए दोस्तों।